आज हमने बहुत सारी जो दिव्य औषधियाँ स्वयं एकत्रित की थी आ, उनका हमने संस्कार अनुवर्तनम किया है, उनको काट के छोटे छोटे पीसीस में किया है। इसके बाद ये यवकूट बनेंगे और क्वाथित द्रव्य या चूर्ण द्रव्य के लिए जो है वो तैयार हो जाएँगे। तो चलिए आपको जल्दी से दिव्य दर्शन करा देता हूँ। तृण पंचमूल के घटक द्रव्य हैं, ये है मूंज मूल, ये आपका नल मूल, ये देखिए आपका दर्भ मूल, ये आपका कुश मूल, ये देखिए कुश मूल, और ये आपका काश मूल, इक्षु मूल अभी हमने जो है एकत्रित करना है, हमारे अपने खेतों में लगा है। इसके बाद ये द्रव्य जो है ये दुग्धिका है, ये चित्रक मूल है, कौच बीज है, ये एरंड मूल है, आ, ये हमारा जो है वो मुग्ध पर्णी है, आप देख सकते हैं बड़ा ढेर। और ये बला की एक प्रजाति, ये जो है वो शाली मूल है। ये मंडूक पर्णी फ्रेश फॉर्म में जो है वो एकत्रित की हुई। ये आप देखिए ये शंख पुष्पी है ओरिजिनल फॉर्म में बड़ा ढेर। ये भूमि आमलकी है उसका बड़ा ढेर। और ये बला की दूसरी प्रजाति है, बला की दूसरी प्रजाति। अब इसके बाद मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ये बला की जो है वो तीसरी प्रजाति। ये आपका पुनर्नवा है, बहुत बड़ा ढेर आप देख सकते हैं। और ये आपका बृहति है, ओरिजिनल बृहति, ये भी एकत्रित हो चुकी है। इसको भी छोटा-छोटा जो है वो इसके कर दिए गए हैं। और उधर आप देख सकते हैं ये तुलसी पंचांग है, आ, ये माशपर्णी है, माशपर्णी। और ये ये ढेर जो है वो आप देख सकते हैं ये पृश्नि पर्णी का है, ये अश्वगंधा मूल है। और ये आप देख सकते हैं ये नागर मोथा है, ये पृश्नि पर्णी, सॉरी शाल पर्णी, शाल पर्णी का जो है वो बहुत बड़ा ढेर आप देख सकते हैं। और ये बला चतुष्की चार चौथी वैरायटी जो है, चार बला की प्रजा प्रजाति जो है ये है। तो इस तरह से हमारे पास हमने आज इनको थोड़ा सा कूट कूट के काट काट के जो है वो छोटा छोटा एकत्रित कर दिया है। अब इसके बाद इसमें जो है वो आ, इसको क्वाथित द्रव्य के रूप में जो है वो यवकूट चूर्ण इसका बनाया जाएगा। हालांकि अभी बहुत सारे जो द्रव्य हैं वो लेंटर पर सूखने के लिए रखे हैं, जिनको यवकूट करने की तैयारी जो है वो पूर्ण है। तो ये औषधि द्रव्य, दिव्य दर्शन, भगवान धन्वंतरी का आशीर्वाद आप सभी पे बना रहे। जय आयुर्वेद, जय आयुर्वेद, जय आयुर्वेद।